जहें हैं दोस्तों स्वागत करते हैं आपको एक नए वीडियो में और आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि भारतिये रेलबे ने यूपी बिहार और बंगाल के ट्रेनों में बहुत बड़े बदलाव किये हैं और यात्रियों के लिए एक बहुत बड़ी तो दोस्तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए का चलिए इस डीटेल वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो भारतिये रेलवे इस साल यानी की 2024 में हर रूट पर नए नए ट्रेनों का संचालन लागतार करती जा रही है ट्रेन में भीड बढ़ने के कारण हर रूट पर भारतिये रेलवे नए नए ट्रेनों का संचालन कर रही है इसमें आपको कई special train का भारतिय रेलवे ने संचालन किया special train का भारतिय रेलवे ने फेरे भी बढ़ा दिये हैं जिसे लोगों को काफी सहुलियत मिल रही है लेकिन इस विडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि भारतिय रेलवे ने most popular train में बड़े बढ़ाव किये हैं तो कौन-कौन से बड़े बढ़ाव इस train में आपको देखने को मिलने वाले हैं और कौन सी ये ट्रेन होने वाली है तो चलिए इसको डीटेल में मैं आपको बताता हूँ दोस्तो बिहार बंगाल और यूपी की तरफ यातरा करने वाले यात्रियों के लिए एक अच्छी खबर भारतिये रेलबे द्वारा निकल कर सामने आई है इस रूट पर चलने वाली ट्रेनों में अब सीट मिलने के परसानी जो पैसेंजर धेल रहे थे उससे रेलबे अब छुटकारा लोगों को देने वाली है और इसके लिए भारतिये रेलबे ने एक बड़े कदम उठाये बिहार बंगाल और यूपी से गुजरने वाली ट्रेनों में अधित्तम भीड को मद्दे नजर रखते हुए जनरल और सिलीपर कोच बढ़ाने की आव सकता है भीड को लेकर रेलबे बोड भी मोनेटरिंग कर रही है देखा गया है कि जनरल और सिलीपर कोच में यात्रियों के इतनी भीड हो रही है कि एसी कोच में भी लोग अपना कबजा जमा लेते हैं ऐसे में वी आईपी यात्रियों को परिशानी होने लगती है इसको लेकर बिहार संपर करांती पूर्विया एक्सप्रेस सही पूर्मध रेलबे के 15 ट्रेनों में सिलीपर और जेंदल कोच बढ़ाने के आदेस दिये गया है रेलबे बूर्ड द्वार अधिक भीड होने वाली ट्रेनों की सूची पूर्मध रेलबे के सारे मंडलों से मांगी गई है रेलबे बूर्ड में भेजे गए पत्र के अनुसार मंडल अस्तर से रेल मुख्याले भेजा गया वहां से फिर रेल्वे बोड को भेजा गया, रेल्वे बोड के आदेश पर दरभांगा से नई दिल्ली जाने वाली, एक पचीश पैंसट और एक पचीश चासट विहार संपर्क करांती एक्सप्रेस, सहरसा से आनन्द विहार जाने वाली, एक बावन उनासी और एक बावन असी पूर्विया एक्सप्रेस में थर डेसी के कुछ बोगी को हटा कर कुछ जेनरल बोगी इसमें लगाये जाएंगे, दिवाली और छट को लेकर ट्रेनों में सीट अभी से ही फूल होने लगी है, कई एक्सप्रेस और सुपरफास ट्रेनों में वेटिंग की लिस्ट बढ़ती जा रही है, इसी बीच कोच बढ़ाने की खबर यात्रियों के लिए एक बहुत बढ़ी राहत भरी खबर भारतीय लगातार कई ट्रेनों में बढ़ा रही है, इसे आने वाले दिनों में जो थट दिवाली का पर्व आने वाला है, इसे लोगों को काफी ज्यादा सहुलियत और फायदार मिलने वाला है, कि सभी लोग चाहते हैं अपने घर जाने के लिए जेनरल कोच हो, या फिर स्लीपर को कुछ लागातार बढ़ाती जा रही है, और आने वाले दिनों में आपको जितने भी प्रीमियम ट्रेन चल रही है, या एक्सप्रेस सूपर फास्ट ट्रेने भारतिये रेलवे चलाती है, उन सभी ट्रेनों में आपको एक से लेकर दो और दो से लेकर चार जनरल के कुछ भा चेयर रेलवे हर साल की भाती जाल साल भी करेंगी सासार वैसकों वंदे भारत एक्सप्रेश को भी भारतिय रेलवे को भी सफ़र करने का मौका भी मिला पहली बार इस वंदे भारत यानि की चियर कार वाली वंदे भारत एक्सप्रेस को 1000 किलोमीटर के दाइरे पर भारतिय रिल्वे ने चलाई थी और इसमें भी अच्छी खासी कमाई भारतिय रिल्वे को भी होई और इस रूट पर वंदे भारत के परिचालन को लेकर काफी लोग खुस भी थे कि इस रूट पर भारतिये रिल्वे ने वंदे भारत का परिचालन किया और लोगों को वंदे भारत में सफर करने का एक मौका मिला तो ऐएसी बात नहीं है, कि भारतिये railway ने पिछले सल वंदय भारत का परिचालन किया और इस सल नहीं करेगी दो जो कि आने वाले report भारतिये railway द्वारत निकल कर सामने आएंगे तो मैं आपको फिर से बताने का परयास करूँगा फिलहाल यात्रियों के सहुलियत के लिए भारतिय रेलबे जो भी एक्सप्रेस और सुपर फास्ट ट्रेन और प्रीमियम ट्रेन अभी चल रही है उसमें लागतार भारतिय रेलबे जेनरल के कोच बढ़ाती जा रही है ताकि लोगों को सहुलियत मिले और जो लोग जेनरल का बढ़ने से लोगों को काफी सहुलियत यातरा करने वाले लोगों को मिलने वाली अगर हम भीड की बात करें तो यूपी और बिहार और बंगाल के जो चलती है भारती रेलबे चलाती है अक्सर इसी ट्रेनों में आपको ज्यादा तर भीड़ देखने को मिलते हैं इसलिए भार बढ़ाने जा रही है कि आने वाले दीनों में जो परव का तेवहार आ रहा है इसमें लोगों को काफी सहुलियत तो दोस्तों जब भारती रेलबे इन ट्रेनों में जनरल के कोच बढ़ा रही है तो इस पर आपकी कहई रहा है ज़रूर बताईए गा और कौन कोन सी ट्रेनो वे बहारतीय रेलवे को अभी लंब जनरल के कोछ बढ़ाने चाहिए ये भी कमेंड करके जरूर बताईएगा। और किसी मसुहूर ट्रेनों में भारतीय रेलवेश जेनरल के कुछ बढ़ाएगी और उसका जानकारी मेरे पास आएगा तो ओभी मैं आपको देने का परियास करूंगा खिलाल दोस्ते जानकारी आपको कैसा लगा कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा मिलते है किसी नेक तोपिक कोई नई जनकारी के साथ तब तक अपने भाई को दीजिए इजाज़ जे हिंजे भारत वन्द मातरा